शारुक खान और दिपिका पाडुकोन की फिल्म पठान का जमकर विरोध हो रहा है फिल्म के गाने बेशरम रंग में दिपिका ने भगवा बिकनी पहन कर लोगों की भावनाओं को आहत किया ऐसा उन पर आरोप लग रहा है जिसके चलते हिंदू संगठन समेथ बीजेपी नेताओं का गुस्सा पठान पर फूट रहा है फिल्म को बैन करने की मांग की जा रही है पठान की रिलीस में अब कुछी वक्त बचा है ऐसे में शारुक के फैंस इस फिल्म को लेकर काफी एकसाइटिड है वहीं अब पठान को लेकर हो रहे विवाद के बीच फिल्म के डारेक्टर सिधार्थ आनन का बयान काफी वाइरल हो रहा है सिधार्थ आनन ने कहा शारुक खान को डारेक्ट करना एक जिम्मेदारी है और ये अब और भी बड़ी बन जाती है क्योंकि उनके ब्रेक के बाद दर्शकों की उमीदें काफी बढ़ गई है और उनमें उत्सहा भी है मुझे फिल्म की रिलीज नस्दीक आते हुए अब एहसास हो रहा है कि उनकी फैन फॉलोईंग कितनी बड़ी है ये एक अद्भुत एहसास है और ये कहीं न कहीं रुमांचक है क्योंकि हम जानते हैं कि हमने एक ऐसी फिल्म बनाई है जिससे देखकर वो खुश होंगे और गर्ब महसूस करेंगी सिधार दानन ने आगे कहा उन्हें पहली फिल्मों से अलग दिखाना हमारी टीम के लिए चुनोती से कम नहीं था लेकिन पूरी टीम ने उन्हें एक नए तरीके से पेश करने के लिए वास्तव में कड़ी महनत की है फिल्म में दिपिका और शारुक दोनों का लुक एकदम नया है और उनकी जोडी फ्रेश लगेगी ऐसे में मुझे लगता है कि दर्शक उन्हें पसंद करेंगे आपको बताते चले शारुक खान आखरी बार साल 2018 में जीरो में नजर आये थे जो बॉक्स ओफिस पर पिट गई थी वहीं पिछले साल वो ब्रहमास्त्र और रॉकेट्री में कैमियो कर चुके है अब 25 जनवरी को पठान रिलीज होने वाली है और ऐसे में दर्शक काफी एकसाइटिड है फिल्म में शारुक और दिपिका के अलावा जॉन अब्रहम भी नजर आएंगे 200 करोड के बजट में बनी ये फिल्म हिंदी के साथ-साथ तमिल और तेलगू भाशा में भी रिलीज होगी जबसे इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ है तब ही से से लेकर बवाल मचा हुआ है लोग ट्विटर पर जम कर बॉयकॉट पठान का ट्रेंड चला रही है इतना ही नहीं पठान का विरोध उनके गाने बेशरम रंग ने और ज्यादा पढ़ा दिया है हिंदो ही नहीं मुस्लिम संगठन भी पठान का जम कर विरोध कर रही है आपको बतादे चले पठान को सिधार्थ आनन ने डिरेक्ट किया है शारुक की ये फिल्म 25 जनवरी को बॉक्स ओफिस पर रिलीज होगी इस फिल्म के जरिये शारुक चार साल बाद बड़े परदे पर वापसी करने वाले है फिल्म में शारुक के साथ अक्ट्रेस दिपिका और जॉन भी एहम भूमिका में है अब देखने वाली बात ये होगी कि बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म का क्या हाल होता है वैसे आप इस खबर को लेकर क्या राय रखते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें ज़रू झाल झाल